अगर बात हम Haryana की कर ले तो Haryana में जो स्थिति है वो कुछ इस कदर बनी हुई है, जहां पर 40 कांग्रेस के हिस्से जाते हुए नजर आ रही हैं, तो वहीं आम आदमी पार्टी भी इसमें उतरी हुई थी। अब उनके सामने एक पूरी तरीके से चुनौती थी कि जिन सीटों पर वो उतरी है उन सीटों पर खाता भी खोल पाएगी या नहीं, लेकिन शुरुआती रुझान में उनकी सीटें भी कुछ नजर आ रही है। तो दूसरी तरफ कांग्रेस की सीटें 40, बीजेपी की सीटें 21 नजर आ रही है। अब ऐसे में खाता जो खुल रहा है, क्या ये रुझान पूरी तरीके से स्पष्ट 11 से 12 बजे के बीच में जब हो जाएंगे तो यही रहते हैं या जो नंबर गेम है वो बदलते हुए नजर आ रहा है? क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के सामने कहीं ना कहीं एक बड़ी चुनौती है कि 10 साल बाद अपनी सत्ता को बरकरार रख पाएंगे या नहीं, और दूसरी तरफ कांग्रेस जो कि सत्ता से 10 सालों से बाहर है, वो छटपटाहट खत्म होकर के वापस सत्ता की चाबी अपने हिस्से ले पाएगी या नहीं ले पाएगी। स्टूडियो का एक बार फिर से रुख कर लेते हैं। जम्मू कश्मीर से लेकर के Haryana तक के जो रुझान है शुरुआती उस पर तो नजर है ही, और इसके साथ जो स्पष्ट बहुमत है वो किसे मिलेगा ये भी आपको बताएंगे।
और जो लेटेस्ट नंबर्स अब हमारे पास आ रहे हैं Haryana के, आप देखिए, Congress leading all seats in Karnal, Congress leading all 3 in Kurukshetra, Anil Vij trail कर रहे हैं अंबाला कैंट से, बीजेपी कैंडिडेट जो अभी सोहेल आपने बताया वो सारी डिटेल। लेकिन गुरसिमरन जो अभी लेटेस्ट आ रहे हैं कि बीजेपी के जम्मू कश्मीर के जो अध्यक्ष हैं रविंदर रैना सिर्फ 17 वोट से आगे हैं इस समय, सिर्फ 17 वोट्स। और जो हमारे इंटरनल जो रिपब्लिक के रिपोर्टर्स और स्ट्रिंगर दर्शकों जो भेज रहे हैं सोहेल सुचरिता, उसमें 43 सीट है हमारे पास जम्मू कश्मीर से। कांग्रेस 11 पे आगे है, बीजेपी 21 पे आगे है, नेशनल कॉन्फ्रेंस 4 पे आगे है, पीडीपी 1 पे आगे है और इंडिपेंडेंट 6 पे आगे हैं। और ये real time from counting centres हैं हमारे जो जी
यानी Jammu रीजन की सारी सीट्स के ट्रेंड्स इस वक्त हम बता रहे हैं।
43।
Jammu रीजन की 43 सीटों के ट्रेंड्स हम बता रहे हैं। Jammu रीजन में बीजेपी 21 सीटों पर आगे, जैसा ऐश्वर्या बता रहे हैं, यानी पूरे Jammu रीजन की सीट्स के इनिशियल ट्रेंड्स इस वक्त हमारे पास हैं। वहीं दूसरे ट्रेंड्स Kashmir से, जिनको ऐड करके एक टैली आपकी स्क्रीन पर चल रही है, जिसमें 52 सीटों के ट्रेंड्स हैं। BJP 22, national conference 13, PDP 3, PDP का आंकड़ा नहीं बदल रहा है, कांग्रेस 10। तो नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस का जो एक अलायंस है, अगर उसको क्लब कर दें तो 23 सीटें इस वक्त नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस।
लेकिन अगर जी, लेकिन मुझे लगता है इस वक्त बीजेपी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी और सिंगल लीडिंग पार्टी की तरफ बढ़ रही है, यानी सबसे बड़ी पार्टी जम्मू कश्मीर में खासतौर पर 22 सीटों पर बीजेपी आगे चल रही है। और अगर सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बीजेपी होती है तो उस हिसाब से एलजी साहब पहले बीजेपी को ही न्योता देंगे उस स्थिति में, और 5 मनोनीत भी होने।
नहीं,
और कंप्लीट जम्मू कश्मीर से आप देखिए अभी लेटेस्ट जो हमारी साथी जीनत भेज रहे हैं जम्मू कश्मीर से, complete state of Jammu and Kashmir, Congress and National Conference मिला के 33 यानी 33।
ये पॉसिबिलिटी है क्या?
दर्शकों Jammu एंड कश्मीर में रिपीट कर रहा हूं, राहुल गांधी और उमर अब्दुल्ला मिलके 33 पे हैं, बीजेपी 15 पे है, पीडीपी 12। रिएक्शन आ रहा हमारे पास।
चाहिए।
ट्रांसपेरेंसी की हम उम्मीद क्यों ना रखें? जमहूरियत में बिना ट्रांसपेरेंसी के क्या फ़ायदा? जो भी होगा वो ट्रांसपेरेंट तरीके से होना चाहिए और लोगों का जो मैंडेट है उसके साथ छेड़छाड़ होनी नहीं चाहिए। अगर लोगों का मैंडेट बीजेपी के ख़िलाफ़ निकला तो बीजेपी को फिर इसमें कोई जुगाड़ और वो इस तरह की हरकतें करनी नहीं चाहिए। राजभवन को और मरकज़ की हुकूमत को जिस तरह हम लोगों का फ़ैसला तस्लीम करते हैं, पार्लियामेंट में तस्लीम किया, आज जो भी लोगों का फ़ैसला होगा हमारे हुक्मरान जो हैं उस फैसले को तस्लीम करें, वही है।
कोलेशन पर कितनी कॉन्फिडेंस है, एक वजन है जो कोलेशन हुई है एनसी कांग्रेस में,
अब कोएलिशन तो हमने की इसलिए कि इलेक्शन में कामयाबी मिले और इंशाल्लाह कामयाबी की उम्मीद रखें।
जो कमेटी बनती है नॉमिनेशन की, उस पर किस तरह आप, जो 5 मेंबरों की होती है, जो एमएलए वगैरह, पीओपी का एक
किस चीज़ की कमेटी? देखना, अब इस पे तो कुछ वकीलों ने अपनी राय दी है। हमारे एक वकील जिन्होंने नेशनल कॉन्फ्रेंस की भी, वो लद्दाख के मामले में आपको याद होगा सुप्रीम कोर्ट में हमारे लिए कामयाबी हासिल की, उन्होंने कहा है कि गवर्नर साहब को अपने आप पे कोई इख्तियारात नहीं है कि वो ये सीटें भरें। ये सीटें अगर भरी जाएंगी तो असेंबली कायम होने के बाद और हुकूमत की जो राय है, पार्लियामेंट में भी यही होता है। प्रणब मुखर्जी साहब प्रेसिडेंट थे, कांग्रेस के बने हुए प्रेसिडेंट थे, लेकिन जब नॉमिनेशंस किए तो मोदी साहब की हुकूमत के राय के मुताबिक किए, कांग्रेस के उन्होंने मेंबर नहीं चुने। तो इसी तरह बेशक गवर्नर साहब मरकज़ की हुकूमत के यहाँ नुमाइंदे हों, लेकिन उन्हें आइन का ख्याल रखना चाहिए और ये 5 सीटें अगर भरी जाएं तो यहाँ की हुकूमत जो बनती है आज उसकी राय के मुताबिक।
पीडीपी की कोई तजवीज़ मिली है?
Cool as a cucumber, golf खेल के आ रहे हैं अपने फैमिली मेंबर्स के साथ। और वहां पे Haryana 73 हाफवे मार्क कांग्रेस ने कवर कर लिया। सुचरिता सोहेल 46, हुड्डा 46।
चलिए,
46 सीटों।
हाँ अजय जी बोले, मेरे से पहले नंबर बोल रहे हैं अजय जी।
मेजॉरिटी Majority majority.
Majority वो तो half way mark is done. 46 Hooda 46, BJP 23 पे ही है और बाकी सब 1-2 1-2 पे कर रहे हैं, लेकिन 46 हुड्डा। अजय जी, हुड्डा साहब को बनाएंगे सीएम
देखिए ऐश्वर्या जी, अभी 46 मेरे पास अभी एक मैसेज आया है, हम 50 से ज़्यादा सीटों पे आगे चल रहे हैं और अभी 10 सीट और बची।
आप?
50
अब वो सीएम पर सवाल पूछ रहे हैं वैसे आपसे।
आज तो आप 90 भी बोल सको, आपका कुछ नहीं है।
मैं उसको बताने जाऊंगा। देखिए सीएम का बिल्कुल मैं जहाँ तक समझता हूँ हुड्डा जी ने बड़ी मेहनत की है और हुड्डा जी का बचर्स भी है सारे, उसमें कांग्रेस का वचर्स और हुड्डा जी का बचर्स एक ही मायने है। तो और वहाँ की जनता भी चाहती है, वहाँ के लोग भी चाहते हैं। बाकी निर्णय तो हमारा हाईकमान करेगा, लेकिन वहाँ के लोग हुड्डा जी को चाहते हैं।
73 आउट ऑफ 90, 46, दोबारा बता रहा हूं 46। और अनिल विज आगे हो गए, अंबाला कैंट से अनिल विज आगे हैं। और ये जो अभी और डिटेल्स आ रही हैं Haryana से, वो आप जो बता रहे हैं वो हमारे इनिशियल रिपोर्टर्स, जो हमारे रिपोर्टर्स लीड्स भेज रहे हैं, उसमें 47 में कांग्रेस आगे है। तो कांग्रेस के लिए अच्छी खबर है। और ये Haryana का विधानसभा चुनाव का ये जो ट्रैक्टर से किसान, इसके अंदर फार्मर्स इशू कितना महत्वपूर्ण है संजीव जी। किसान इशू गलत तरीके से हैंडल किया कांग्रेस कह रही है, और यही परकुलेट किया नीचे तक, वो अग्निवीर की स्कीम कांग्रेस कह रही है और फार्म
नहीं
एक्चुअली बहुत सारे इसमें मुझे लगता है कि क्वेश्चन आंसर क्वेश्चनेयर बन सकते हैं और ये विवेचन करेगी बीजेपी पर।
लॉ जी
मुझे ऐसा लगता है कि फार्मर्स बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है इस देश का, अनडाउटेडली है।
बोलने की बात थोड़ी है वो, we are still an agrarian economy.
इसीलिए मुझे लगता है कि फार्मर्स को पूरा मतलब लगता है वेटेज मिलना चाहिए। और भारतीय जनता पार्टी का मैं बीइंग एन एडवोकेट, मैंने जब देखा पूरा फार्मर्स को जो तीन जो अपने लॉस थे उनको मैंने इंटरप्रेट किया, अभी क्योंकि मैंने दोबारा से उसको नहीं देखा, तो मुझे जो समझ आई, लॉ की जितनी समझ है वो फार्मर्स के उत्थान के लिए अनडाउटेडली है, पर उसकी टाइमिंग्स या उन तक पहुंचाने का जो काम था वो ऐश्वर्य कहीं ना कहीं
लेकिन वो मैसेज गया नहीं है, वो संदेश गया नहीं है, वो संदेश गया नहीं है और फील्ड पर
देखिए
मिसकम्युनिकेशन हुआ।
कांग्रेस ने उस मुद्दे को उठाया भी है।
और मैं ये नहीं कह रहा कि अपोजिशन ने उसमें आग में घी डालने का काम किया, उनको
हाँ देखिए, हाँ
सुचरिता, अपोजिशन की
भड़काया और गलत चीज को वहां तक
नहीं
जरूरत थी
पहुंचाया,
तो आप क्या चाह रहे
नहीं।
मैं ऐसा बिल्कुल नहीं
हाँ,
थे कि कांग्रेस आपकी
कह रहा,
सुचरिता,
बोलिए बोलिए।
मदद करे?
अपोजिशन की
ऐसा मैं
नहीं, आप क्या चाह रहे
जरूरत थी नहीं।
बिल्कुल नहीं कह रहा।
थे कि कांग्रेस बीजेपी की मदद करे?
हाँ,
ये काम नरेंद्र मोदी जी की सोच,
अच्छी राजनीति
48 कांग्रेस, कांग्रेस 48, कांग्रेस 48,
एक ये काम ऐश्वर्य
वो कह रहे हैं किसानों मुद्दे की जरूरत नहीं थी।
कांग्रेस 48, BJP 25। Haryana is one sided. Haryana एक तरफ और ये सैनी साहब ताली बजा रहे हैं। कहां ताली बजा रहे हैं सैनी साहब? नंबर तो बता दीजिए सैनी साहब को।
ये सुबह की तस्वीरें हैं, ये सुबह की
ये
नहीं,
तस्वीरें हैं।
सुबह की तस्वीर
ऐश्वर्या देखिए, अभी मेरे काबिल दोस्त कह रहे थे इसकी
सैनी जी उत्साहित थे लेकिन अभी ये नंबर देखकर नहीं होंगे। हाँ
कहां ताली बजा?
जरूरत नहीं थी। नरेंद्र मोदी जी की किसानों के प्रति सोच इनकी सांसद कंगना रनौत ने स्पष्ट कर दी थी चुनावों के दौरान, और ये सीधा सीधा कह दिया था कि तीनों
वो कह रहे हैं कंगना रनौत ने काम कर दिया उनके लिए।
अरे साहब, मतलब कहाँ की बात कहाँ जोड़ रहे हो?
काले कानून हम वापस लाएंगे। तो ये सोच पूरी, ये कंगना रनौत होने वाली डिप्टी पीएम है भाई देश की।
कंगना रनौत बात जोड़ ये सब राहुल गांधी।
Latest numbers, numbers, numbers.
Kangana Ranaut होने वाली Deputy पीएम है देश की।
देखिए जलेबी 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 जलेबी, देखिए कांग्रेस
जलेबी आ गई भाई, जलेबी
घर भेजने के लिए हमने
दफ्तर में जलेबी आ गई।
too heavy for a evening.
Gohana से बड़ा ऑर्डर खट्टर और सैनी दोनों के घर भेजने के लिए हमने बहुत बड़ा ऑर्डर जलेबी का दे रखा है।
देखिए, लड्डू तो हाथों से बनाया जाता है और हाथों से राहुल गांधी जी ने Haryana को सींच दिया, देश को सींच दिया और अब Rahul ji चलेंगे मोहब्बत की दुकान।
ये बढ़िया रख। Point taken. People are excited, people are excited. Latest numbers दोबारा 90 में से 78 आ गए, 78 आउट ऑफ 19 Haryana. कांग्रेस इस समय 48 पे पहुंच गई है, 50 तो आराम से। अभी ये इनिशियल ट्रेंड्स में ही दिख रहा है और अभी 9 नहीं बजा है Sucharita Sohail, it's still 8:44 in my clock.
बहुत जल्दी से ये रुझान, बहुत जल्दी से रुझान आए हैं स्क्रीन पर। हमने पहले ही कहा था कि छोटी विधानसभा है, ट्रेंड्स बहुत जल्दी आएंगे और ये इस वक्त इनिशियल ट्रेंड्स हैं, लेकिन बहुत हद तक रिजल्ट्स में तब्दील होते हुए नजर आएंगे।
लेकिन ये अगर सुचरिता Haryana के इनिशियल ट्रेंड्स है और 48 पर कांग्रेस है, तो मुझे लगता है ये 10 बजे तक आप गेन करेगा ऐश्वर्या।
48 कांग्रेस, बीजेपी 25। हाँ
फ्लिप नहीं होता है इतना ज्यादा, मेरे को नहीं याद कि last time initial trends completely opposite जो बीजेपी बोल रही थी सुचारिता सोहेल की।
मैं फ्लिप नहीं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं ये कांग्रेस और लीड लेगी क्या अभी?
हाँ, एज ऑफ now लगता है 55 के आसपास तो जाएंगे, क्योंकि अभी भी जो 13 सीटें नहीं आई हैं, that is Hooda centre.
एक वो इलेक्शन मेरे ख्याल से बिहार का पिछला election जब था उसमें थोड़ा सा आया था इस तरीके का कि जहां बीजेपी लीड कर
देखिए खिसियानी बिल्ली खंबे नोच रही है,
Chhattisgarh,
रही थी एकदम, उसके बाद वो आरजेडी और वो आगे बढ़
कोई डाउट नहीं है, लड़ाई आखिर तक।
Jammu Kashmir 66 हो गया
गए।
Raman ji, you are being very hopeful.
Sohail,
कभार होता है, हमेशा नहीं होगा।
हाँ,
Jammu Kashmir 66 हो गया। ब्रेकिंग आ रही है।
रुझानों में कांग्रेस को बहुमत मिल गया, जैसा हम आपको बता रहे थे 78 out of 90, 48 Congress. Bhupinder Hooda single handedly Congress को जीत की ओर ले जाते हुए इस समय दिख रहे हैं। 48, 48, 2 कम 50 और अभी 9 भी नहीं बचे हैं। जैसे सोहेल बता रहे थे कि क्या ये नंबर और बढ़ सकते हैं।
और 25 पर बीजेपी, 48 पर कांग्रेस।
जी,
और दूसरी तरफ देखिए बीजेपी जम्मू कश्मीर में सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर निकल रही है। 27 सीटें अगर अभी Jammu से आ रही हैं,
but Omar is very close to him Sohail. Haryana और जम्मू कश्मीर दोनों अलग है। आप देखिए, मतलब Haryana में गैप डबल का है, वहां पे सिर्फ 7 सीटों का फर्क बचा है। और अगर आप गुरसिमरन की और हमारे रिपोर्टर्स की डिटेल में जाएं तो उसमें उमर अब्दुल्ला बहुत कम है, बीजेपी बहुत ज्यादा है।
एंड उमर एंड कांग्रेस मिलाकर 32 सीटें,
तो Jammu Kashmir absolutely
28 बीजेपी हो गई, यानी बीजेपी अपना पुराने प्रदर्शन से आगे जाती हुई नजर आ रही है जम्मू कश्मीर में, और उन्हें एक्सपेक्टेड है कि वो 35 से ज्यादा सीटें जीत लें तो उनकी उम्मीदें जम्मू कश्मीर में फिर से जो है खिल जाएंगी।
बहुत क्लियरली। पिछली बार 25 सीटें, इस बार 28 सीटें अभी इनिशियल ट्रेंड्स में नजर आ रही है।
35 is the number for BJP. Ji Sucharit
लेकिन वो अलायंस को भी देख लीजिए, 22 सीटें नेशनल कॉन्फ्रेंस, कांग्रेस 12, यानी 34 सीटों पर इस वक्त कांग्रेस एनसी अलायंस आगे चल रहा है।
4।
सुचारिता, ऐसी सिचुएशन में जम्मू कश्मीर में इंडिपेंडेंट का रोल इंपॉर्टेंट हो जाएगा।
और इसीलिए हम कह रहे हैं कि they are already in touch with independence.
अगर
हाँ।
अभी सर बचे, अभी 20 बचे सर, अभी 20 बचे, अभी 20 बचे, 70 के रुझान
BJP was hoping कि इंडिपेंडेंट कम से कम 15 से ज्यादा जीतेंगे। 20 बचे हैं, उन 20 में से।
अभी तो जम्मू कश्मीर में श्री
70 के।